हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मेरे एक व्यूअर हैं जो काफ़ी दिन से उनकी ये फरमाइश थी कि उन्हें fish roll की रेसिपी चाहिए, तो आज मैं वही fish roll की रेसिपी लेके आया हूँ। अपनी स्टाइल में बनाऊँगा, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए बनाते हैं ये स्ट्रीट style fish roll. तो सबसे पहले मैंने 250 ग्राम बाम मछली ली है। इसमें बस एक ही बोन होता है सेंटर में, जो कि हम पकाने के बाद निकाल देंगे और बिल्कुल भी बोन कांटे वगैरह ज़्यादा नहीं होते। तो सबसे पहले फ़िश में हम डालेंगे दो चुटकी हल्दी। हल्दी डालना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी फ़िश में, ठीक है। दो चुटकी डाल दीजिए। आधा चम्मच आपको इसमें ऐड करना है लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे चाट मसाला और दो चुटकी आपको डालना है इसमें गरम मसाला पाउडर। दो चम्मच हम इसमें दही ऐड करेंगे। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप एक नींबू का रस इसमें डाल दीजिएगा। आधा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, स्वाद अनुसार नमक, मतलब कि एक चौथाई चम्मच की जितना। इसे अच्छी तरह से आपको फ़िश में चारों तरफ लगाना है, मतलब अच्छी सी कोटिंग हो जानी चाहिए मसालों की फ़िश पर। अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसे कम से कम 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। आप चाहें तो आधा एक घंटा, दो घंटे भी रख सकते हैं। इसे रेस्ट करने देते हैं, तब तक पराठे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो ये मैंने मैदा लिया है, मैदा लगभग 300 ग्राम है। एक चम्मच ऑयल, दो चुटकी नमक मैंने इसमें ऐड की है और थोड़ा-थोड़ा इसमें हम पानी ऐड करेंगे। हमेशा हम थोड़ा-थोड़ा ही डालते हैं, ज़्यादा कभी नहीं डाला हम लोगों ने। <laughs> तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक नरम सा आटा गूंद लेना है, बढ़िया सा अच्छी तरह से गूंदना है। देखिए मैं आपको बता दूं, ऐसे ऐसे मसल मसल के गूंदना है आपको अपनी हथेलियों से, ताकि इसमें अच्छी सी लचक आए और हमारा पराठा जो है ना वो सॉफ्ट बने। तो ये करना भी बहुत ज़रूरी है। देखिए एकदम सॉफ्ट आटा हम लोग का गूंद के तैयार हो चुका है। तो आटे को भी 10 मिनट के लिए आराम देते हैं, तब तक हमारी फ़िश की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो मैंने ग्रिल पैन लिया है, आप नॉर्मल तवा भी ले सकते हैं। अभी हम इसमें तीन चम्मच ऑयल डालेंगे, मतलब तीन टेबलस्पून की जितना ऑयल डालना है आपको। अभी फ्लेम आपको हाई रखनी है जब आप इसमें फ़िश ऐड करते हैं। पहले के एक मिनट आपको हाई फ्लेम पे ही फ़िश को इसके ऊपर डालना है, क्योंकि जब आप फ़िश डालेंगे तो अंदर का जो नमी है वो लॉक हो जाएगी और फ़िश जो है वो जूसी बनेगा। एक मिनट का फ्लेम को आप मीडियम या लो कर लें, क्योंकि हमें फ़िश भी पकानी है, हाई फ्लेम पे ये जल जाएगी। तो एक साइड मैंने पाँच मिनट पकाया है, एक मिनट हाई फ्लेम पे और लो फ्लेम पे चार मिनट। फिर इसे आपको फ्लिप कर देना है। इन शॉर्ट मकसद हमारा है कि ये जो फ़िश है वो अच्छी तरह से पक जाए। दोनों तरफ से पहले एक एक मिनट हाई फ्लेम पे पकाना है और फ़िश आपका पक जाना चाहिए। छः मिनट भी लग सकते हैं, सात मिनट भी लग सकते हैं। तो हमारा फ़िश जो है वो बनके रेडी है, पक चुका है पूरी तरह। अब हम इसे निकाल के थोड़ा ठंडा कर लेंगे। तो फ़िश हमारी ठंडी हो चुकी है। ये कांटों वाला चम्मच आता है ना, वो मैंने ले लिया है। फ़िश को आपको उधेड़ देना है। जो एक तरफ स्किन थे इसकी, वो स्किन मैंने निकाल दी है, वो अपने आप निकल जाएगी। तो ऐसे उधेड़ देना है और ये ऐसा बड़ा सा एक कांटा आपका निकल जाएगा।
ये आपको फेंक देना है, सिंपल है। और छोटे-छोटे ऐसे पीसेस देख मैं आपको दिखा दूँ, ऐसे हो जाएंगे, कांटे आपको इन शॉर्ट निकाल लेने हैं, सिंपल। तो अब मैंने एक और पैन ले लिया है, पैन में मैंने डाल दिया है एक चम्मच के जितना ऑयल। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चॉप लहसुन। लहसुन बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। लहसुन डालने के बाद हम इसे, आ, 20 सेकेंड तक पकाएंगे। लहसुन को मीडियम फ्लेम पे पकाना है आपको इसे। और अब हम इसमें डालेंगे प्याज, जिसकी क्वांटिटी एक है, स्लाइस में कटी हुई। फिर इसमें डालेंगे हम शिमला मिर्च स्लाइस में कटी हुई, जिसकी भी क्वांटिटी एक है। और थोड़े से हम टमाटर डालेंगे, इसकी भी क्वांटिटी एक है, बट मैंने इसके गूदे निकाल लिए हैं। हाई फ्लेम रखना है आपको, हाई फ्लेम पे एक मिनट पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है और पहले नमक नहीं डालना है। अब एक मिनट के बाद ये जो हमारी फ़िश है, ये सारी फ़िश हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन वाली लाल चटनी एक चम्मच। अगर ये नहीं है आपके पास, एक तो ये सिंपल होती है, तो आप शेजवान चटनी दो चम्मच ऐड कर देना, सिंपल हो गया। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे इसमें स्वाद के अनुसार, और चौथाई चम्मच से भी कम दो चुटकी आपको लाल मिर्च पाउडर डालनी है। और हाई फ्लेम पे फिर से एक मिनट पकाना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है। मतलब टोटल जो हमने ये सारी सामग्रियां पकाई हैं वो दो मिनट पकाई हैं, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना, क्योंकि हमको, हमें सब्जियों में क्रंच चाहिए। तो दो मिनट टोटल हमने पकाया है इसे, एक मिनट, अ, सब्जियों को और एक मिनट फिश डालने के बाद। अब हम बनाएंगे पराठा। तो पराठे के लिए मैंने पराठे की जैसी एक लोई ले ली है और इस पे आपको ऑयल का इस्तेमाल करना है, आटे का इस्तेमाल मत कीजिएगा, मतलब सूखे आटे का। और गोल बेलने की मैं से, मैंने कोशिश की है, ये बड़ा ना, मतलब सब कुछ बना लेना है, बट ये गोल नहीं बनती मेरे से, पता नहीं क्यों, लेकिन फिर भी मैंने बहुत कोशिश करके थोड़ा बहुत गोल कर लिया है। और अब हम पराठा बनाएंगे। तो मैंने तवे पे डाल दिया, अभी फ्लेम जो है वो मीडियम है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि दोनों तरफ से पहले पराठे को हम थोड़ा-थोड़ा सेक लेंगे। ये देखिए, अब हम इसे फ्लिप कर देंगे और फिर से आपको थोड़ा सा इसे सेक लेना है और फिर से फ्लिप कर देना है। अब इसके ऊपर मैंने ऑयल अप्लाई किया है, आप चाहें तो बटर भी डाल सकते हैं, बटर था मेरे पास बट मैंने ऑयल ही अप्लाई किया। इससे क्या होता है ना, इसमें नमी बनी रहती है और जब हम इसे फोल्ड करते हैं ना तो वो क्रैक्स नहीं होते। आपने देखा होगा, अगर आपने कभी बनाया ना तो जब फोल्ड करेंगे ना तो, अ, रोल में है ना क्रैक्स आ जाते हैं, तो ऑयल से नहीं आएगा, बट आप बटर और घी उस, अ, इस्तेमाल करेंगे तो उससे आ सकता है, तो ऑयल बेटर है। हाँ, तो ये देखिए मैंने अच्छा सा इसे दोनों तरफ से पकाया है, मतलब, अ, इसके ऊपर ये जो गोल्डन कलर के धब्बे आ जाते हैं ना पराठों को देखने में, म, कसम से बोल रहा हूँ बहुत अच्छा लगता है। तो जिस इस पे वो धब्बे आ चुके हैं, ये देखिए। और हाँ, इसे जब ये पराठे बन जाएं तब आपको इसे ढक के रखना है, अ, पाँच मिनट तक। उसके बाद मैंने इसके ऊपर फिर से लहसुन वाली लाल चटनी, अगर ये आपके पास नहीं है तो जैसा कि मैंने कहा आपको, आप शेजवान चटनी इसके ऊपर अप्लाई कर लीजिएगा एक टेबलस्पून के जितना। अब मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ, अगर आपको हरी चटनी भी पसंद है वो भी ऐड कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसे कुछ भी मॉडिफाई कर सकते हैं, मतलब जो चाहे डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने, अ, टोमेटो केचप दोनों पे अप्लाई किया, थोड़ा सा मीठा सा खट्टा सा टेस्ट आएगा इससे। और अब बस कुछ नहीं करना आपको, ये जो हमने फ़िश की प्रिपरेशन की है वो हम सारी फ़िश इसके ऊपर ऐड कर देंगे और बस इसे रोल कर लेना है। अब देखिए ये क्रैक्स नहीं हो रहे हैं पराठे, ये देख रहे हैं आप। बट अगर हमने ऑयल घी या बटर इस्तेमाल किया होता तो इसके चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि मैंने ये अनुभव ले चुका हूँ। तो इसे एक पेपर में फोल्ड कर लेंगे, नहीं है पेपर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस तो ये हमारा रोल तैयार है। ऐसा ये जो बगल में पड़ा हुआ है ना, इसे भी आपको लपेट लेना है। और ये लीजिए साहब, जो जिसने इतनी सारी इतने दिनों से कमेंट कर रहे थे, आपकी रेसिपी आ चुकी है। और अब आती है मेरे ठूसने की बारी।
आज हमने बनाया है ये fish roll, थोड़ा सा यूनिक है बट आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा। थोड़ी सी मेहनत लगेगी लेकिन आपको स्ट्रीट फूड जैसा फील होगा। और टेस्ट की बारी है तो जल्दी से इसे टेस्ट कर लेते हैं कि ये कैसी बनी है। आईपीएल का सीजन है तो बहुत सारा नॉइस आ रहा है, तो आप प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा। और चलिए ठूस के देखते हैं कैसी बनी है। और एलो एलो चाक चाक। हम्म वाह, देखिए फिश का स्वाद बहुत अच्छा आ रहा है क्योंकि हमने फिश बहुत अच्छी क्वालिटी की यूज़ की है। आप लोग भी वही कीजिएगा क्योंकि उसमें ज़्यादा बोन्स वगैरह नहीं होते हैं। मेरे कैमरे के पीछे लोग हंसी ठिठोली कर रहे हैं तो आपको नहीं दिख रहा होगा, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपका जो fish roll है कैसा बना है। आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के नए रेसिपी, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। Thank you so much for watching, bye bye.